हलो दोस्तों, आज मैं जर्मनी के एक बियर फेस्टिवल में आया हूँ, जिसका नाम है प्लेर, यह होक्सबर्ग सिटी में लगा हुआ है और एक बात और यहाँ पर धेर सारी बियर होती है और कोई एंट्रिफीज भी नहीं होती है इससे पहले कि मैं आपको यह बियर फेस्टिवल दिखाऊं और यह बताओं कि मैंने यहां क्या क्या किया उससे पहले मैं यह बताती हूँ कि मैं यहां पर पहुची कैसे तो मेरी ट्रिप स्टार्ट होती है सर्ण जमनी के एक शेहर म्यूनिक से जिसके लिए मैं पहुची म्यूनिक के रेलवे स्टेशन पर पर क्योंकि ये बियर फेस्टिवल एक दूसरी सिटी ऑक्सबग में चल रहा है इसलिए मुझे म्यूनिक से ऑक्सबग जाना पड़ेगा और उसके लिए मैं यूस करूंगी जर्मन रेलवेस जर्मनी की टिकेट वेंडिंग मशीन में इंग्लिश का उप्शन भी होता है और आज की डे ट्रिप के लिए मैं ले रही हूँ बायन टिकेट ये बेसिकली एक ट्रेन पास है बायन स्टेट का और मुझेट एंड ऑक्सबग दोनों ही सिटीज बायन स्टेट में बढ़ती है इस पास का प्राइस है 25 यूरो और इस पास को मैं बायन स्टेट की सभी ट्रेन्स और दूसरे पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में पूरे दिन लूज कर सकती हूँ वैसे इसी प्राइस रही में अलग-अलग स्टेट में सिमिलर पासेज होते हैं फाइनली मैं बैठ गई हूँ म्यूनिक से ऑक्सबर्ग की डिरेक्ट ट्रेन में म्यूनिक से ऑक्सबर्ग अराउंड 70 किलो मीटर है और ट्रेन से लगबग 45 मिनिट लगते हैं ऑक्सबर्ग पहुशने में अग्सबर्ग सिटी तो पहुच गई हूँ और लेकिन अभी भी यहां से जो बियर फेस्टिवल है वह करीब 2 किलो मेटर दूर है तो इसलिए यहां से मैं ट्रैम लेई हूँ और मज़ी की बात यह है कि यह वारा जो मेरा बाइन टिकेट मैंने डेपास लिया है यह इस त्र और कोई एंट्रिफीज भी होती है तो अंदर बिना पैसे दिये गूम तो सकते हैं बियर की भी कॉस्ट ही रहती है वैसे इस वाले फेस्ट में बियर की कॉस्ट रहती है करीब 2-5 यूरो और खाने पीने मगर की कॉस्ट अगर एक बरी का मील देखे तो 10 यूरो अच्छा इस फेस्टिवल में जादता लोग यहां की ट्रेडिशनल ड्रेस पहन कराते हैं इसमें लड़कों ने लेडर घोजे पहन रखी है लेडर की बढ़ का मतलब है लेडर की ट्राउजर्स और लेडकों ने जो फ्रोग पहन रखी है उसको ड्रिंडल बोलते हैं तुर क्यादी है? ता लुट मैं तो लोग वी जया है अब कि विग की किसे लेका लिए आप लोग की तो रही हिए इसलिमेट के लिए इसलिया है मैर नाम है सजेपल्ला और यहां पे पिकनिक वगारा की तरह कोई पार्टी लगी हुई है बहुत अची और आप कहां से हैं मैं हूँ अफगानिस्तान से पाकिस्तान में टेम गुजा रहा हुआ है इसलिए आप लोग के जुबान आता है और बहुत मेरवानी बहुत अचा खुदा फेस्ट वैसे तो इस फेस्ट को मुनिक में लगने वाले अक्टूबर फेस्ट का एक छोटा वर्जन भी कह सकते हैं पर क्युकि अक्टूबर फेस्ट वर्ल फेमस है इसलिए वहां पर क्राउड भी जादा है और सब चीजे भी सादा महेंगी होती है तो अगर आप एप्रिल या सब्टेंबर में जर्मनी आरे हो तो अक्टूबर फेस्ट की फील लेने के लिए इस प्लायर फेस्ट को भी विजिट कर सकते हैं I'm from India and you? Germany, from here. Yeah, from Munich. Yeah. Okay, so do you like this fest more or the October fest? Okay, I've only been to Oxford for like 3 months, 4 months. Okay, so I need to get used to this but October fest is better. Okay, okay. तो इंजर आपको तो October fest जादा पसंद आया. पर अब हम चलते हैं बीर टेंट के अंदर जो की इस festival की सबसे बड़ी हाइलाइट है. अभी अभी मैं टेंट के अंदर आयू और यहां पर ओसम बैंग चल रहे हैं बहुत जादा लाइवली सीन है, चेहल पहल है. और शाम ढलते ही festival अपने फुल स्विंग में आ जाता है, जब लोग धेर सारी बीर पीके और फुल मस्ती की मूड में आ जाते हैं. नाच गाना और धेर सारी बीर पीने के बाद अब इस ट्रिप को यहीं खतम कर रही हूँ. अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें. पिल नेक्स टाइम, चूस! पिल नेक्स